कहते हैं ना, होइए वही जो राम रची राखा। लाख चाहने के बाद भी चाइना बहुत बड़ी मुश्किल में फंस गया। चीन भारत का काम बिगाड़ना चाह रहा था, लेकिन भारत के साथ आ गया अमेरिका और g20 खेल पे महाखेल हो गया। जानेंगे क्या हुआ है g20 में। तो वहीं दूसरी तरफ इतना कम था कि जले पे नमक छिड़क दिया भारत के शेयर मार्केट ने। हालांकि भारत के शेयर मार्केट ने अमेरिका, चाइना और कई देशों को हैरान कर दिया है और कई देशों के लिए एक बहुत बड़ा संकट भी खड़ा कर दिया है। जानेंगे जियोपॉलिटिक्स में क्या कुछ चल रहा है, आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। शी जिनपिंग g20 में नहीं आ रहा है और इसकी आधिकारिक पुष्टि हो चुकी है। प्रधानमंत्री ली कियांग आ रहा है। हालांकि इसके पीछे और भी कई चीजें हैं, उसके नहीं आने के पीछे कई सारे कारण बताए जा रहे हैं। एक कारण बताया जा रहा है कि जिनपिंग अपने घर में भी फंस चुका है, वहां पर भी पार्टी के नेताओं ने विद्रोह कर दिया है। तो दूसरा बड़ा कारण बताया जा रहा है कि भारत और चीन के बीच जिस तरीके का तनाव है, ऐसे में शी जिनपिंग यहाँ आकर अपनी बेइज्जती नहीं कराना चाह रहा है। तीसरा मकसद ये बताया जा रहा है कि चाइना अगर यहाँ शामिल नहीं होगा, पुतिन शामिल नहीं ही हो रहे हैं, तो सिर्फ एक बाइडेन शामिल होंगे और होगा ये कि g20 को लेकर कहीं ना कहीं एक निगेटिव छवि आएगी कि भारत की अध्यक्षता में देखो बड़े-बड़े देश के राष्ट्राध्यक्ष नहीं आए। दूसरी चीज थी एक जॉइंट स्टेटमेंट निकालना, ये चीज भी यहाँ पर नहीं आ रही है। ये बात सभी जान रहे हैं। मतलब कहीं ना कहीं चाइना काम को बिगाड़ना चाहता है और ये बात अमेरिका भी स्वीकार कर रहा है। अमेरिका को लेकर क्या हुआ, कुछ दिनों पहले ये रिपोर्ट आई, मात्र एक दो दिन पहले की बात है कि बाइडेन की पत्नी जिल बाइडेन, उनको हो गया है कोरोना और अगर कोरोना हो गया है तो उनको आने को लेकर भी संशय पैदा हो गया कि क्या राष्ट्रपति आएंगे कि नहीं आएंगे। अब सवाल हो गया पुतिन भी नहीं, जिनपिंग भी नहीं, बाइडेन भी नहीं, तब तो थोड़ी मुश्किल होगी। लेकिन बाइडेन ने इस बात को साफ किया कि वो आएंगे। अमेरिका के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार जैक सुलिवन ने मंगलवार को पत्रकारों को कहा कि g20 के प्रति अमेरिका की प्रतिबद्धता कम नहीं हुई है, जैसा कि राष्ट्रपति g20 में शामिल होने के लिए निकलने वाले हैं और भारत को वो एक बड़े बाजार के रूप में देखते हैं, तो यहाँ पर वो शामिल होंगे और हमारी जो मीटिंग है वो थोड़ी लंबी चलेगी। ये बात भी उन्होंने साफ कर दिया। अमेरिका के एनएसए ने कहा कि हमें उम्मीद है कि g20 सम्मेलन में दुनिया की बड़ी-बड़ी अर्थव्यवस्थाएं इस समय जो चुनौतीपूर्ण समय है साथ मिलकर काम करेंगे। सुलिवन ने साफ कर दिया कि जो बाइडेन वहां से निकलने वाले हैं भारत के लिए, मतलब वो यहां आ रहे हैं।
अब था एक बड़ा महाखेल जो इंतजार कर रहा था। g20 में अगर छोटी-छोटी चीजों को दबाना है ना, तो उससे बड़ी चीज सामने ला दो। एक ऐसी बड़ी चीज सामने ला दो कि हर चीज फीकी नजर आ जाए, चीन का न आना भी फीका नजर आ जाए और जॉइंट डिक्लेरेशन न आना भी फीका हो जाए। और वही काम भारत ने किया। भारत ने नए सदस्य के रूप में अफ्रीकी संघ को यानी अफ्रीकी यूनियन को आगे कर दिया और बोला कि अफ्रीकी यूनियन अब इसमें शामिल होगा और g20 अब जी ट्वेंटी वन हो जाएगा। अफ्रीकी यूनियन को शामिल करने में अब जरूरत थी कि कौन-कौन से देश समर्थन में हैं। तो आपको बता दें, अमेरिका ने यहाँ पर भारत का साथ दे दिया और कहा कि हम अपने नए परमानेंट सदस्य के रूप में अफ्रीकी संघ का गर्मजोशी से स्वागत करने के लिए तैयार हैं। और ये आपको बता दें, चीन के लिए सबसे बड़ा झटका है। कल तक हमने आपको बताया था कि भारत ने ये वाला दाव खेल दिया है। अब भारत को इंतजार था कि बाकी सदस्य देशों का रिएक्शन क्या होता है। इसमें से प्रमुख था अमेरिका। अमेरिका का रिएक्शन सामने आ गया। अगर अमेरिका का रिएक्शन सामने आ गया तो अमेरिका के संग संग ही यूरोपीय देश भी चलेंगे, ये बात तो बिल्कुल साफ-साफ दिख रही है। खैर, चाइना को एक बड़ा झटका यहाँ मिला, तो वहीं दूसरी तरफ आपको बता दें कुछ और भी झटके चाइना को मिलने शुरू हुए हैं। एक रिपोर्ट है फर्स्ट पोस्ट की, इसको आप देख सकते हैं। कहा जाता है कि भारत ने अपने 10 साल गंवा दिए। 2004 से 2014 तक का वो वक्त था जिस वक्त में भारत अपनी इकोनॉमी को बहुत तेजी से ले जा सकता था, लेकिन उस वक्त को गंवा दिया भारत ने। भारत तेजी से नहीं ले जा पाया और जो रिफॉर्म होने चाहिए थे वो रिफॉर्म नहीं हो पाए, जबकि चाइना इस अवधि में बढ़ता चला गया, जिसका हमने देखा कि क्या है इस वक्त स्थिति। पर अब क्या है, अब चीजें बदल रही है। सितंबर 6 की रिपोर्ट आप देख सकते हैं। मॉर्गन स्टैनले ने क्या कहा, इसने कहा कि भारत का जीडीपी फोरकास्ट जो है वो ज़्यादा होगा। हालांकि भारत में बताया गया 7.8, लेकिन मॉर्गन स्टैनले का कहना है कि पहले हमने सोचा था 6.2% होगा, लेकिन हम मान रहे हैं कि 6.4 होगा। वैसे आपको बता दें, जून महीने के लिए इन्होंने यही सोचा था कि 7.4 होगा, लेकिन उनके सोच से भी ज़्यादा 7.8 हुआ था। तो माना यही जा रहा है कि ये फोरकास्ट और भी पॉजिटिव होने जा रहा है। अब यहाँ पर सिर्फ इतना ही नहीं हुआ है, भारत के तरफ से एक इतना बड़ा कदम हुआ है जिस कदम से हैरान हो गए हैं दिग्गज देश अमेरिका, चाइना और भी कई बड़े बड़े देश। शेयर बाजार में पैसा लगता है और कंपनियां यहाँ इन्वेस्टमेंट करती हैं, लोग भी इन्वेस्टमेंट करते हैं एक अच्छे return के लिए। और आपको बता दें, भारतीय स्टॉक मार्केट ने बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस दिया है और तब दिया है जब दुनिया में बड़े-बड़े दिग्गज बैठे पड़े हैं। एक रिकॉर्ड निकाला गया तीन साल, पाँच साल और दस साल के बेसिस पर कि किसने सबसे ज़्यादा return दिया। तो आपको बता दें, अमेरिका की मार्केट ने 10 साल में 6 प्रतिशत के हिसाब से return दिया। चाइना की मार्केट ने दो दशमलव सात प्रतिशत के हिसाब से return दिया। तो सबसे हैरान करने वाला आंकड़ा था भारत का। भारत ने सबसे ज़्यादा return दिया दस दशमलव नौ प्रतिशत। स्क्रीन पर आप देख सकते हैं मिंट की ये खबर, जो अमेरिका, चाइना और कई बड़े-बड़े स्टॉक मार्केट की तुलना में ज़्यादा है। भारत में कई तरह के चैलेंज हैं, लेकिन इन चैलेंज के बीच में भारत बहुत तेजी से आगे बढ़ता हुआ दिख रहा है। स्क्रीन पर आप देख सकते हैं लिस्ट है उन देशों की जिन देशों के शेयर मार्केट ने किस तरीके से परफॉर्मेंस दी है और जो आंकड़े हैं वो आंकड़े भारत के लिए बेहद पॉजिटिव है। हालांकि कुछ आंकड़े सालाना तीन साल में कम है, लेकिन दस साल में जो return है वो बेहद बेहतरीन है। वैसे इन सब मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।